फेमस रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 13 के इतिहास की सबसे कॉंट्रोवर्शियल और सबसे लंबी लड़ाई रही सिधार चुकला और आसिम रियास की आप सब जानते हैं किस तरह से बार बार सलमान खान सिधार्थ और आसिम को समझाने की कोशिश करते रहे बार बार सलमान खान सिधार्थ और आसिम से ना लड़ने की बात कहते रहे लेकिन इन दोनों ने तो जैसे मानो कसम खा रखी थी ट्रॉफी जीते या ना जीते एक उचे के साथ लड़ाई भरपूर करनी है अब इन सब के बीच में सिधार्थ और आसीम की लड़ाई जो घर के अंदर हुई उसने घर के बाहर सेलिब्रिटीज को दो हिस्सों में बाट दिया कुछ सितारे लगातार आसीम का सपोर्ट कर रहे थे और कुछ सितारे लगातार सिधार्थ शुकला के लिए वोट अपील कर रहे थे खेर शो खत्म हो चुका है लेकिन सिधार्थ और आसीम की कॉंट्रोवर्सी अब तक पूरी तरह से खत्म नहीं होई है बिग बॉस सीजन 11 की कंटेस्टेंट बंदगी कालरा आ गई है चर्चा में और उसके पीछे की इसके बाद सिधार्थ के फैंस ने बंदगी को जम कर ट्रॉल किया और बंदगी ने इसके बाद एक और ट्वीट करते हुए कहा गोली तक सिधार्थ, सेमकषब गटेस्टेंट एक फैंस पे। घुर्च बंदगी ने अपना स्टाइप कर दिया बिलकुल क्लिया और कह दिया जब टक सिधार्थ आसिम मंत अपे। थे दोस्ती खदम सिधार्थ के प्रती बंदगी का प्यार भी खदम नेक्स्ट नाइम न्यूस से मेगा की रिपोर्ट